Next question में कह रहा है वन नाइन सिक्स डबल ज़ीरो का Square root निकालना है डिवीजन मेथड के थ्रू। तो देखिए वन नाइन सिक्स डबल ज़ीरो का Square root, सबसे पहला रूल पेयर्स बनाए। अब देखिए हमें पता है वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही आएगा, राइट। माइनस किया तो कुछ नहीं बचा, नाइन्टी सिक्स उतार लिया। अब क्या करते थे हम, वन ऐड कर लेते थे, तो ये कितना आ गया हमारा, टू आ गया। अब ट्वेंटी थ्री थ्रीज़ा देखें तो ये आ रहा है सिक्सटी नाइन, ट्वेंटी फोर फोर्ज़ा देखें तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, नाइन्टी सिक्स आ रहा है, तो फोर टाइम्स जाएगा, फोर ज़ा नाइन्टी सिक्स, कुछ नहीं बचा, दो ज़ीरोज़ उतार ली। अब ये ट्वेंटी फोर में फोर ऐड हुआ तो ये कितना आ गया, ये कितना आ गया, ट्वेंटी एट आ गया। अब क्योंकि यहाँ ज़ीरो है तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ा ज़ीरो आ गया, रिमाइंडर ज़ीरो। तो हमें पता चल गया वन नाइन सिक्स डबल ज़ीरो का Square root क्या है, one four zero is the answer. Let's do next question now. Next question में कह रहा है नाइन टू फोर वन सिक्स का Square root निकालना है, लेकिन डिवीजन मेथड के थ्रू निकालेंगे इजी करने के लिए अपनी कैलकुलेशन। तो क्या करते थे हम, पेयर्स बनाते थे सबसे पहले। अब देखिए यहाँ नाइन है और हमें पता है थ्री थ्री ज़ा क्या होता है, नाइन होता है, राइट। तो नाइन में से नाइन गया, ज़ीरो बच गया, ट्वेंटी फोर उतार लिया। अब यहाँ पे थ्री जो क्वोशेंट में लिखा है वो ऐड किया तो कितना आ गया, सिक्स। अब सिक्स के आगे कुछ भी नंबर लिखेंगे तो वो ट्वेंटी फोर से बड़ा ही होगा, तो हम क्या कर देंगे, सिक्सटी ज़ीरो ज़ा ज़ीरो ही हो गया, तो ये कितना बच गया, ट्वेंटी फोर, और ऊपर से सिक्सटीन उतार लिया। अब इसमें सिक्सटी में ज़ीरो ऐड करेंगे जो अभी क्वोशेंट में लिखा था, तो ये कितना आ गया, सिक्सटी ही आ गया। अब देखिए यूनिट डिजिट सिक्स है, सिक्स हंड्रेड एंड फोर फोर ज़ा हो गया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, तो सेम आ गया नंबर, तो सिक्स हंड्रेड एंड फोर फोर ज़ा आ गया टू फोर वन सिक्स। तो दैट्स वाई हमें पता चल गया कि नाइन टू फोर वन सिक्स का Square root क्या होगा, that is three zero four is the answer. Let's do next question now. Question में कह रहा है फाइंड द लीस्ट नंबर, हमें सबसे छोटा नंबर निकालना है, विच मस्ट बी सब्ट्रैक्टेड, जो सब्ट्रैक्ट किया जाए फ्रॉम टू फाइव ज़ीरो नाइन, टू फाइव ज़ीरो नाइन में से सब्ट्रैक्ट किया जाए, ऐसा सबसे छोटा नंबर निकालना है to make it a perfect square, जिससे कि ये परफेक्ट Square बन जाए। अगर आप देखेंगे टू फाइव ज़ीरो नाइन जो है वो परफेक्ट Square नहीं है। कैसे पता? अगर आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे टू फाइव ज़ीरो नाइन का, अगर आप डिवीजन मेथड के थ्रू फैक्टराइजे डिवीजन मेथड के थ्रू Square root निकालेंगे तो देखिए पेयर्स बनाए, क्योंकि ये प्राइम फैक्टराइजेशन से नहीं सॉल्व हो सकता। अब हमें पता है फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है। देखिए अब ये कुछ नहीं बचा, ज़ीरो नाइन उतार लिया और हमें पता है प्लस फाइव करेंगे तो यहाँ पे टेन आ गया, राइट। अब अब हंड्रेड की ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया, ज़ीरो आया और नाइन हमारा रिमाइंडर बच गया, क्योंकि आगे कोई डिजिट नहीं है तो रिमाइंडर बच रहा है। देखिए क्योंकि यहाँ पे नाइन बच रहा है रिमाइंडर में, तो हम क्या करेंगे, इस नंबर में से अगर नाइन को माइनस करें तो जो नंबर आएगा वो हमारा परफेक्ट Square बन जाएगा। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे as two five zero nine is not a perfect square, not a perfect square, but if we subtract, if we, क्योंकि सबट्रैक्टेड की बात कर रहा है क्वेश्चन में, इसलिए if we subtract nine from twenty five zero nine we get, कितना मिलेगा हमें? देखिए टू फाइव ज़ीरो नाइन में से अगर हम नाइन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मिल जाएगा, राइट। एंड अगर हम ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का Square root निकालेंगे, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का अगर Square root निकालेंगे तो कितना आएगा? देखिए यहाँ साइड में कर रही हूँ, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू कर रही हूँ। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन एंड ज़ीरो, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव वन ज़ा फाइव। तो देखिए ये आ गया two times two and four times five. तो पेयर्स बना दिए, देखिए तो हमें पता चल गया एक बार टू और दो बार फाइव, जो परफेक्ट Square हो गया किसका, मल्टीप्लाई करके कितना आ गया फिफ्टी, टू फाइव ज़ा टेन, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। तो ये किसका Square root हो गया, फिफ्टी का, राइट। तो हमें पता चल गया कि अगर हम नाइन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं इस वैल्यू में से तो जो नंबर आएगा वो क्या है हमारा, परफेक्ट Square है answer. Let's do next question now.